नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold USD की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने एक Gold USD का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को सेट किया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही है उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें नज़र आ रहे हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है। हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। दोस्तों, जैसा हम देख रहे हैं कि मार्केट की ओपनिंग हुई थी और ओपनिंग से ही मार्केट एक बहुत नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा था। यहाँ पर एक डाउन साइड का एक आ, साइन आ जाता अगर इसकी क्लोजिंग, इस कैंडल की क्लोजिंग भी नीचे हो जाती, पर वो बस एक एक आ, एक ट्रेड था जो नीचे हुआ और मार्केट यहाँ पर ट्रेड करता रहा। अगर आप पूरा का पूरा ट्रेंड देखेंगे तो वो एक स्लाइटली डाउनवर्ड ट्रेंड है जो धीरे धीरे नीचे की तरफ जा रहा था। जैसे ही इवनिंग सेशन स्टार्ट हुआ, मार्केट में एक करेक्शन आई, काफ़ी नीचे के लेवल्स हमें देखने को मिले, जिसमें 1775 के अराउंड मार्केट ने थोड़ा थोड़ी देर ट्रेड करा और वहाँ से एक थोड़ी रिकवरी का फेज़ आना शुरू हो गया और जिसमें जो इसकी क्लोजिंग है वो 1787 के अराउंड मार्केट ने अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी अपने लोएस्ट पॉइंट से करीब करीब 12 डॉलर ऊपर। तो इस तरीके का एक व्यू रहा। और जो करेक्शन रही मार्केट में, 1800 का जो प्राइस है वो काफ़ी टाइम बाद ये ब्रेक हुआ है और ब्रेक करने के बाद मार्केट ने स्ट्रेट एक 25 डॉलर की एक डाउन साइड डाउनफॉल दिखाया, जिसमें एक्सपेक्टेड प्राइस यहाँ तक के तो एटलीस्ट थे। यहाँ भी एक बार एक हल्का सा मार्केट ने सपोर्ट लिया था, पर फ्राइडे का सेशन था, मार्केट ने पूरी पूरा दम लगा दिया गोल्ड के प्राइसेस को गिराने में। तो ये इसने और ज़्यादा नीचे की तरफ एक्सटेंड किया और 1775 जो एक्सपेक्टेड प्राइस था उससे भी, सॉरी, यहाँ का एक्सपेक्ट कर रहे थे 85 का, यहाँ से भी 10 डॉलर नीचे का एक लो लगाया और थोड़ी सी रिकवरी के बाद मार्केट यहीं पर आकर क्लोज हो गया। इस तरीके का एक ट्रेंड बना रहा। आइए चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है और आ, कौन से लेवल्स अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। देखिए, अब अगर आप 15 मिनट का एक व्यू देखेंगे तो आपको बिल्कुल मार्केट नीचे की तरफ जाता हुआ यहाँ से नज़र आएगा। ये देखिए, स्लोप जो है नीचे की तरफ है। एकदम से मार्केट ने इस सपोर्ट प्राइस को ब्रेक किया नीचे में, ये स्ट्रेट एक डाउनफॉल आया और वहाँ से मार्केट की थोड़ी सी रिकवरी आई और 1787 पे मार्केट क्लोज कर गया। देखिए, अपसाइड कहीं भी नहीं थी। जिस चीज़ को मैं आपको बता रहा हूँ कि मार्केट में कोई स्ट्रेंथ गोल्ड में तब आ सकती थी जब 1821 का ये प्राइस ब्रेक होता 1818 का इसने एक हाई टच किया था थर्सडे के सेशन में 1821 तब भी ब्रेक नहीं हुआ था और उसी के नीचे मार्केट सस्टेन करे रहा और उसके बाद हमने मतलब थर्सडे को जो ट्रेडिंग थी एक्चुअली वो भी डल ट्रेडिंग थी, मार्केट में मूवमेंट नहीं थी। फ्राइडे को जो मूवमेंट आई है, मार्केट ने नीचे में एक मेजर सपोर्ट लेवल जो 1800 का मैं आपको बता रहा था, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था गोल्ड का, वो मार्केट ने ब्रेक किया और एक 25 डॉलर की एक स्ट्रेट डाउनफॉल हमने देखा। उसके बाद थोड़ा सा रिकवरी करके मार्केट क्लोज हो गया। इस तरीके का एक ट्रेंड रहा। आइए थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ हम देखते हैं मार्केट में एक डाउनफॉल वो कंटिन्यू रहा। यहाँ पूरा का पूरा कंसोलिडेशन चल रहा था और डाउनफॉल, और उसके बाद मार्केट थोड़ी सी रिकवरी के साथ उसने अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी। अगर आप ये एक घंटे के टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो यहाँ पर 1870 के अराउंड के लेवल थे और ये सिर्फ 3-4 ट्रेडिंग सेशन में इसने अपने उस लेवल से 95 डॉलर की एक करेक्शन दिखा दी है। तो करेक्शन काफ़ी अच्छी है, 95 या शायद 100 डॉलर के आसपास की ही करेक्शन है। तो 100 डॉलर की एक करेक्शन यहाँ से दिखा दी है। तो डाउन साइड काफ़ी ज़्यादा आ चुकी है गोल्ड में। आगे का एक बार व्यू देखेंगे कैसा है। चार घंटे के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है, यहाँ मार्केट में स्ट्रेंथ बनी हुई थी, काफ़ी ऊपर के लेवल्स हमने देखे। यहाँ से एक स्ट्रेट डाउनफॉल हंड्रेड डॉलर्स का, उसके बाद मार्केट थोड़ी स्ट्रेंथ के साथ कंसोलिडेट होने की कोशिश कर रहा था, पर इस सपोर्ट प्राइस को मार्केट ब्रेक नहीं कर पाया। जब इसने सबसे पहले 1852 ब्रेक करा और उसके बाद मार्केट में यहाँ फिर से कंसोलिडेशन हुआ, अपनी इस डाउनफॉल को इसने एक्सटेंड किया और अभी हम करंट प्राइस देख रहे हैं 1787। कंटिन्यूसली एक डाउनफॉल जो है वो चल रहा है इसमें। आगे तक कितना चलेगा, कहाँ सपोर्ट है, कहीं पर सपोर्ट भी ऐसा नहीं है कि मार्केट में कुछ नज़र आ रहा हो। इधर इट इज़ कंसोलिडेटिंग और इट इज़ गोइंग डाउन. और थोड़ा सा आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें तो मार्केट की जो इनिशियल जो स्ट्रेंथ है वो यहाँ से स्टार्ट हुई थी। मैं थोड़ा सा और ज़्यादा इसे श्रिंक कर दूँ। देखिए जो इसकी स्ट्रेंथ है वो यहाँ से, ये एक काफ़ी कंसोलिडेशन का एरिया था, इस इसे आप समझेंगे। मार्केट ने ऊपर में ब्रेकआउट दिखाया, यहाँ से मार्केट ऊपर जाना शुरू हुआ 2076, और वहाँ से मार्केट में एक कंसोलिडेशन और ये डाउनफॉल, ठीक है। यहाँ भी अगर आप देखेंगे तो मार्केट का जो कर्व है वो डाउन साइड का बन रहा है और अभी करंटली यहाँ पर मार्केट है, ठीक है। एक प्राइस है जो इससे नेक्स्ट जो सपोर्ट प्राइस मैं कहूँगा वो है वन सेवन फोर सेवन। इस प्राइस के नीचे अगर वीकली क्लोजिंग हो जाती है, आप क्लोजिंग पे हमेशा ध्यान दिया कीजिए कि क्लोजिंग कितने बड़े टाइम फ्रेम पे। देखिए, अगर हम जब इंट्राडे में ट्रेड करते हैं तो हमारे लिए कई बार सिर्फ लेवल को टच करना काफ़ी होता है। जैसे आ, कोई एक प्राइस चल रहा है, मान लीजिए इंट्राडे प्राइस है, तो इंट्राडे में एग्जैक्ट सेवनटीन हंड्रेड अगर टच हो जाएगा तो शायद मतलब उस टाइम के हिसाब से शायद ये मान लिया जाए कि सेवनटीन हंड्रेड ब्रेक करते ही मार्केट नीचे जा, जा सकता है। तो वो सिर्फ इंट्राडे लेवल के तरीके से हम सोचते हैं। जब हमें एक ट्रेंड अगर हमें देखना हो कि आगे का हमारा क्या व्यू है, तो हमें थोड़ा उसके नीचे वीकली क्लोजिंग, डेली क्लोजिंग और कई बार मंथली क्लोजिंग, इन सब पे हमारी नज़र बनी रहती है कि आगे का हमारा जो ट्रेंड है वो इन सब लेवल्स के बाद डिसाइड होगा। तो फिलहाल 1887 करंट प्राइस है, इससे भी 40 डॉलर नीचे एक काफ़ी मेजर सपोर्ट लेवल है। उसके नीचे अगर क्लोजिंग हो जाती है वीकली क्लोजिंग, तो और ज़्यादा इसमें सेलिंग के चांसेस बने रहेंगे। पर फिलहाल जो आ, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मार्केट में डाउन साइड तो कंटिन्यू रह सकती है। हो सकता है कि मार्केट मंडे को एक गैप डाउन ओपनिंग करे और या फिर इनिशियली ओपन होते ही एक नीचे जाने की कोशिश करे, जिसके मैं बहुत ज़्यादा कंफर्म भी नहीं हूँ कि इस तरीके का रह सकता है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट ओवरसोल्ड कंडीशन में ट्रेड कर रहा है। तो कंसोलिडेशन भी एक्सपेक्टेड है कि मार्केट ओपन होगा, कंसोलिडेट होता रहेगा और फिर बाद में थोड़ी सी रिकवरी आने के चांसेस बन सकते हैं इसमें। ठीक है, तो इस प्राइस को हम तब कंसिडर करेंगे जब ये वाला लो अभी आने वाले टाइम में ब्रेक होगा। तो अभी देखते हैं मंडे का कैसा रहता है कैसा नहीं रहता। अगर मंडे या ट्यूसडे को मार्केट थोड़ी सी रिकवरी दिखा देता है तो आने वाले तीन दिन में मैं ये एक्सपेक्ट करूँगा कि मार्केट में फिर से सेलिंग प्रेशर बन सकता है। तो देखा जाएगा कि जो बाइंग आ रही है वो किस तरीके से आ रही है, कितनी स्ट्रेंथ के साथ आ रही है, कौन से लेवल्स उसने अपसाइड में ब्रेक कर दिए हैं, या फिर अगर डाउन साइड कंटिन्यू रहती है तो वहाँ पर हम देखेंगे कि ये डाउन साइड 1747 को ब्रेक करती है या नहीं करती। तो उन सब चीज़ों पर नज़र रहेगी। अभी मार्केट की ओपनिंग पे हमारी ज़्यादा नज़र बनी रहेगी, उसके बाद हम लेवल्स को ज़्यादा अच्छे से डिस्कस कर पाएंगे। पर यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ जो लेवल्स हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ कि कोई भी अगर इसमें स्ट्रेंथ बननी है तो सबसे पहले एटलीस्ट इसे ये वाला प्राइस ब्रेक करना होगा। ये प्राइस है वन सेवन नाइन फाइव। जब तक ये ब्रेक नहीं होता तब तक गोल्ड में आप बिल्कुल भी स्ट्रेंथ ना समझें, इसका ब्रेक होना सबसे पहले ज़रूरी है। पर ये चीज़ भी है कि बहुत ईजी रहेगा इसके लिए ये प्राइस ब्रेक करना, क्योंकि ये जो डाउनफॉल आया है एकदम से स्ट्रेट डाउनफॉल है। यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा भी कंसोलिडेट होकर ये ऊपर में ब्रेक कर सकता है। मतलब एक फ्रेश सेलिंग मेरे लिए मैं ही कहूँगा कि फ्रेश सेलिंग बिल्कुल ना करें और अभी थोड़ा सा मार्केट को एक चांस दें रिकवरी का। रिकवर होके मार्केट जब फिर से एक नीचे जाने की कोशिश करेगा तब हमारे लिए अच्छे एंट्री पॉइंट्स हमें मिल पाएंगे और अच्छे प्राइसेस भी हमें मिल मिल सकते हैं। तो फ्रेश सेलिंग अभी मैं रिकमेंड नहीं कर रहा। हो सकता है कि मार्केट अभी और नीचे जाए, पर थोड़ा ख़तरनाक रह सकता है अभी, ठीक है। पर बाइंग के लिए बाइंग के लिए देखिए यहाँ पर ये लेवल्स ज़रूर हैं कि जो थोड़ा सा सपोर्ट दिखा सकते हैं, पर वो हमारे लिए ट्रेंड के अगेंस्ट बैठना थोड़ा सा रिस्की रह सकता है। अगर बाइंग का कुछ लेवल बनता है तो प्योरली इंट्राडे ट्रेड्स में बनेगा और उसके लिए मंडे को जब मार्केट ओपन होगा तब हम देखेंगे कि किस तरीके की मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है और तब हमें बाइंग करनी चाहिए। तो वो प्योरली इंट्राडे होगा, उसमें आप कैरी ओवर मत कीजिएगा पोजीशन को किसी भी सूरत में, ठीक है। ये पहला प्राइस है जो इसमें थोड़ी सी स्ट्रेंथ दिखा पाएगा अभी के मार्केट के हिसाब से। मार्केट जब ओपन हो जाएगा इस प्राइस का कुछ अलग होना बहुत ज़्यादा पॉसिबल रहेगा। कोई भी स्ट्रेंथ आती है तो इससे नेक्स्ट जो एक स्ट्रॉन्ग लेवल है जिसके बाद मार्केट में थोड़ा सा स्ट्रेंथ जो वो काफ़ी स्पीड से आ सकती है, वो प्राइस है 1805। इस प्राइस के ऊपर जब मार्केट सस्टेन कर जाएगा तो चांसेस ये होंगे कि ये पूरा का पूरा जो कंसोलिडेशन फेज़ है इसे मार्केट ब्रेक करने की पूरी कोशिश करेगा, ठीक है। रिवर्सल का प्राइस कहाँ पर आएगा, वो और ज़्यादा ऊपर है। यहाँ पर रिवर्सल है इसका 1825 पे। 1825 जब ब्रेक होगा तो मार्केट में एक रिवर्सल आ सकता है। ऊपर में अठारह सौ पचास, साठ यहाँ तक के प्राइसेस टच होना एक्सपेक्टेड रहेगा, जिसमें और इससे भी सबसे ऊपर लास्ट रेजिस्टेंस लेवल, क्योंकि इस प्राइस का ब्रेक करना मार्केट को काफ़ी फ्री स्पेस दे देगा ऊपर बढ़ने के लिए। नेक्स्ट और लास्ट जो प्राइस है वो है 1910। इस प्राइस को भी मार्केट अगर ब्रेक कर देगा तो फिर जो भी ट्रेंड अभी तक हम डाउन साइड का देख रहे हैं वो तो हमारा यहीं से चेंज हो चुका होगा 1825 से। देखिए मैं आपको फिर से बता देता हूँ सारी चीज़ें। सेवन, एक और प्राइस है नीचे जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, सेवनटीन फोर्टी सेवन, ये काफ़ी मेजर सपोर्ट प्राइस है, ठीक है। इसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तरीके से आप ट्रीट कर सकते हैं। तो कोई भी डाउनफॉल अगर आता है और मार्केट आपको इस 75 को ब्रेक करके मान लीजिए 65 तक आ जाता है और वहाँ से थोड़ा सा सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ टर्न करने की कोशिश करता है, तो वहाँ पर एक आपके लिए अच्छा प्राइस हो सकता है बाइंग का, ठीक है। क्योंकि सपोर्ट की एक रेंज रहेगी। तो वीकली चार्ट्स अगर हम कंसिडर कर रहे हैं तो एग्जैक्ट 1747 मत समझिए कि बिल्कुल इसी के आसपास आके सपोर्ट लेगा। वो रेंज भी कि प्लस माइनस की जो रेंज है वो भी काफ़ी बड़ी हो सकती है। यहाँ से 20 डॉलर ऊपर तक भी हो सकता है, 20 डॉलर नीचे तक भी हो सकता है। इस रेंज के आसपास कहीं पर भी वो सपोर्ट लेके टर्न करने की कोशिश कर सकता है मार्केट। ठीक है, क्लोजिंग हम देखेंगे कि इसके नीचे क्लोजिंग करता है मार्केट या नहीं करता। तो 65 या 60 तक पे भी आया मार्केट, वहाँ से टर्न करने की कोशिश कर रहा है, तो फिर छोटा सा भी एक सब एक रेजिस्टेंस लेवल होगा जो ये ब्रेक करेगा, वो हमारे लिए एक अच्छा एंट्री पॉइंट रह सकता है। पोजिशनल तब भी बिल्कुल नहीं होगा, ये सिर्फ इंट्राडे बेसिस पर रहेगा। ठीक है, ये 1747, 1795 मैं उन, मैं वो बता रहा हूँ कि ये अगर ब्रेक होता है तो मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज में एंटर कर सकता है। कंसोलिडेट होगा, बीच में ट्रेड करता रहेगा, कोई डायरेक्शन के लिए कहीं पर एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा, फिर देखा जाएगा। और 1805 में हमारे लिए थोड़े से पॉसिबल वेज रह सकते हैं कि हमें एंट्री करनी चाहिए बाइंग के लिए। देखिए बाइंग के लिए मैं आपको दो जगह रिकमेंड करूँगा। सबसे पहला कि इस प्राइस के ऊपर कहीं पर अगर सपोर्ट लेता है और ऊपर की तरफ टर्न करता है, वो एक आपके लिए अच्छा प्राइस हो सकता है। दूसरा आपके लिए यहाँ एक अच्छा प्राइस हो सकता है 1805 अगर ब्रेक करता है तो। ठीक है, 1825 के ऊपर तो रिकमेंड ही बाइंग होगी। सेलिंग अगर आप इसके बाद करेंगे तो वो आप गलती करेंगे और आप ट्रेड में फंसना शुरू कर देंगे। 1910 जो है वो प्राइस मार्केट के लिए, गोल्ड के लिए एक बहुत मेजर टर्निंग पॉइंट होगा। तो इस प्राइस के नीचे ही मार्केट का सस्टेन करना वो काफ़ी लंबे टाइम तक के लिए मैं सोच रहा हूँ कि इसी के नीचे प्राइसेस होल्ड करेगा। तो ये था मेरा Gold USD पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।